आप शायद इस बात से अन्जान होंगे कि एक सेहतमद इंसान एक मिनट में अपनी पलकों को लगभग 10 बार जपकाता है लेकिन अगर आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें कि अगर आप खंटों बैट कर कंप्यूटर पर काम या फोन पर लगे रहते हैं तो आपकी पलके एक मिनट में 10 बार नहीं जपकती बलकी पलके जपकना सेहत के लिए बेहत हत तक लापकारी सेध होता है लेकिन अगर आपकी पलके एक मिनट में 10 बार नहीं जपकती तो आपको सावधान होने की ज़रत है जिहां आपको बता दे कि ये आखों की एक बिमारी होती है जिससे ड्राइ आई सिंड्रोम भी कहा चाता है जिससे आपको सावधान रहने के सबसे ज़्यादा ज़रत है आई आपको इस वीडियो में बताते हैं कि आपकी पलकों का जफकना क्यों जरूरी होता है आपको बता दे कि हमारी आखों की पुतलियों में एक लिक्विड मौचूद होता है जो ल्यूबिक्रेंट के भाती कारे करता है लेकिन आपको ये भी बता दे कि आपकी पलके जफकने से पूरी तरह आपकी आखों में फैल जाता है और आपकी आखे पूरी तरह से गीली हो ज चली जाती है और गीली नहीं होती और आपके आखों में सूखा पन आने लगता है इसे ही ड्राई आई सिंड्रोम कहते हैं बैतर होगा आप डॉक्टर्स अपनी आखों का चेक अवस्य करें जिससे आप आखों की बिमारी से बचे रहें आएए आपको आगे इस वीडियो में प्राई आई सिंड्रोम के लक्षों के बारे में जानकारी देते हैं जिया इसके लक्षण आखों में जलन होना इसके अलावा आपके आखों में चुबन सूखा पन और खुजली का बार-बार होना इसके अलावा आपके आखों का भारी पन होना और आपके आखों में लाली बिमारी से बस सकते हैं करन हल्डेक से रानी की रिपोर्ट